last six chapter number first knowing the number numbers यानि संख्या संख्याओं के बारे में जानकारी इसका हिंडी ट्रांस्टेशिए numbers as we know numbers क्या होते हैं जो हमें किसी भी object को count करने में help करें which help us to count object हाना objects को गिंती करने में जो हमें help करें जिने count करने में help करें वो कहलाते है numbers या संख्या अब there are some type of number which is according to class 6 यह कुछ numbers लिखे हैं जो कि 6 class के student के लिए enough है समझना ठीक है ऐसे हमारे और भी types के numbers होते हैं but these are some basic number यहां पर जो आपके लिए numbers के नेम लिखे हैं वह class 6 के standard तक के लिए बिल्कुल sufficient है okay so first types of number is natural number natural को हिंदी में बोलते हैं ताकत संख्या हिंदी में बोलते हैं तो positive numbers up to infinity infinity means undefined इसकी कोई definition नहीं हो यह कितने digits का number है यह हो सकता है में भी 3 हो जाए यह हो जाए two digits का कोई number हो यह three digits का कोई number हो यह four and so on यह इसके बारे हमें कोई information नहीं हो positive numbers में ही आता है होगा तो यह भी positive number ही बट कितना बड़ा number है यह करोड है यह क्या उससे भी बड़ा है लैक में है कितना है तो यह कितना भी बड़ा हो सकते तो positive number up to infinity is call natural number यानि प्राकत संख्या whole number whole मतले हिंदी में बोलते है पूर्ण संख्या हना number पूरा कब होता है जब उसमें प्लेस पे 0 रखके हना तो वन और जीरो यानि जब जाके 10 बना 10 में फिर वन एट किया थ्री एट किया तब जाके आपके क्या बना 11 12 13 14 तो विडाउट जीरो आपके नंबर complete नहीं है हना तो whole number पूर्ण संख्या जीरो और नेच्रल नंबर यानि positive number को इंकलूड कर लो तो वह कहलाते हैं whole number अब integers की बात करें अब जीरो और positive number के साथ negative number भी आ गए तो वह कहलाते हैं आपके इंटीजर इंटीजर को हिंदी में बोलते पुर्ण पुर्णांक फिर नेक्स नंबर है प्राइम नंबर प्राइम नंबर यह एक्जांपल आपके लिए लिए प्राइम नंबर जिसके सिर्फ दो ही फैक्टर हो one and itself यानि ऐसे नंबर जो one की डेबिल से से डिवाइड और खुद की टेबिल से डिवाइड हो easy way में अगर हम इसको बोले तो वह कहलाते हैं हमारे प्राइम अब भाज्य संख्या और किसी टेबिल से फुली डिवाइड नहीं हो हमें यहां पर फुली डिवाइड की बात कर रहे हैं जैसे देखिए two one से यह question और English आपके जो यहां पर पचेगा वो कहलाएगा remainder और हिंदी में उसको बोलतने शेश्वार one की टेबिल में two किते टाइम जा रहा है two times one two जा two remainder किता बच्चा जीरो ठीक है तो अब बात कर हैं किसकी next वाल example कि अब two को two से divide कर रहे हैं किते टाइम जाएगा two one जा two कोई भ आया इससे पहले वाले इस वाले example में two आया था तो फूरे पूरा जाए points में नहीं जाए यानि points जैनी decimal में डिवाइड नहीं वह इस तरह की फॉर्म में डिवाइड होना चीए नहीं फ्रेक्शन की फॉर्म में भी नहीं रहना चीए तो वह कहलाते हैं आपके प्राइम नं विश्रम संख्या यह देखिए टू की टेबिल में डिवाइड नहीं हो रहा जो नंबर टू की टेबिल से डिवाइड नहीं हो तो इसको कहते हैं और नंबर विश्रम संख्या नेक्स्ट आता है फ्रेक्शन क्या होता है हमारे positive numbers का ratio होता है यह देखिए यह जो sign है वो divide को रिप्रेजेंट कर रहा है यह यह numerator कहलाता है यह denominator अंश और हर यह dividend होता है और यह दिवीजर है ठीक है जैसे डिवीजर में आप जब divide करते हो न मतलब आपके पास माली जिए यह एक circle है आप इसको 3 parts में divide करें आप 2 parts में divide करें तो यह half मतलब यह पूरा टुकड़ा नहीं है यह क्या है इस पूरे circle का only कितना part है एक part है मतलब आपने 2 part करें दो part में से कितने part ले लिए एक part ले लिए एक भाग ले लिए दो तुकड़ों में से एक टुकड़ा यह 1 by 2 half का मतलब होता है दो टुकड़े किये आपने किसी भी चीच के और उस में से आपने क्या क्या एक टुकड़ा जैसे माल लीजिए chocolate है आपके पास एक कोई आपका इसका क्या करता है fraction इसका टुकड़ा कर देता हूं fraction मतलब हाफ कर दिया आपने बॉला हाफ इसलिए कर रहा हूं क्योंकि सिफ दो candidate है दो जनों में बातनी है तो दो टुकड़े करोगे 1 टुकड़ा एक को दे दोगे तुकड़ा एक को तो उसने आपने तो खुल मिलाके नंबर की अब चॉकलेट नेगेटिव तो हो नहीं सकती थी ऐसा तो नहीं बोलोगे आप में नेगेटिव बाइट बाता इसलिए फ्रेक्शन नंबर ओली पॉजिटिव नंबर का रेशियो होता है और भी टाइपस के नंबर होते हैं जैसे फ्रेक्शन अब मालो कोई प्रॉडम आजाती है कभी कभार कि नेगेटिव आपको ना इस फ्रेक्शन तो चाहिए होता है लेकिन आप नेगेटिव नंबर का रेशियो लेना चाहते हो तो वहां तो फ्रेक्शन फुल्फिल नहीं हो रहा तो और भी टाइपस के नंबर होता है जिनको कहते है रेशनल ना वह नेगेटिव नंबर का भी रेशियो ले सकते हो उसमें वह आपके स्टेंडर्ड में नहीं हो अभी आप लोगों के स्टेंडर्स के अकॉर्डिंग यह जो नंबर यहां पर लिखे में इस एनफ ओके थैंक्यू